हम तीनों बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करते पॉलीगैमी को। और शादी हो गई है, इसको सात साल हो गए जब हम लोगों ने शादी की थी। हम लोग सोशल मीडिया पे नहीं थे, चीज़ें हो गई।
बिग बॉस ओ टी टी के सीजन तीन की ट्रॉफी सना मकबूल के हिस्से आई है। हालांकि सना मकबूल से ज्यादा लाइमलाइट अरमान मलिक और उनकी दोनों बीवियां Kritika और Payal हैं। Kritika इतने करीब आ गई थीं, लेकिन आखिर में वो निकल गईं। ये काफी बड़ा झटका था, लेकिन बाहर आकर भी उन्हीं के रिश्ते की बातें हो रही हैं और तीनों ही खुद को सही साबित करने में जुटे हैं। Kritika ने बाहर आकर भी अपने रिश्ते पर सफाई दी और अपने पति अरमान मलिक और सौतन Payal को लेकर बात की। Payal ने नेशनल टीवी पर अपनी सौतन से माफी मांगी। दरअसल बिग बॉस के घर से बाहर निकलने के बाद जब Kritika ने Payal को देखा तो दोनों की आंखों से आंसू छलक उठे। Payal ने नेशनल टेलीविजन पर कहा, Kritika मैं माफी मांगती हूं, मेरी वजह से तुम बहुत रोई हैं। दरअसल बाहर इतना हेट मिल रहा था कि मैंने परेशान होकर वो फैसला ले लिया था, लेकिन वो फैसला गलत था, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। वहीं Kritika ने मीडिया से कहा, जब मैंने सुना Payal अरमान को तलाक देने का बोल रही थी तो उनके पैरों तले जमीन खिसक गई। शुरुआत में मुझे विश्वास नहीं हुआ कि Payal ऐसा बोल सकती हैं। मैं अपनी सिचुएशन समझने की कोशिश कर रही थी। मैं घर में चालीस दिनों तक रही थी। मैं Payal के तलाक वाले फैसले को जानकर शॉक्ड थी। कुछ दिनों तक मैं तो इमोशनल और मानसिक तौर पर तनाव में रही। हालांकि मुझे लगता है कि ये माहौल की वजह से हुआ। मुझे नहीं पता कि Payal से जुड़ा क्या सच है, क्या झूठ है। दरअसल Payal ने कुछ दिनों पहले कहा था कि वो अपने बच्चों को लोगों के तानों से बचाने के लिए अरमान से अलग होने जा रही हैं, लेकिन बाद में उन्होंने तलाक वाली बात को नकार दिया था और कहा था कि वो उन लोगों के खिलाफ भी एक्शन लेंगी जो लगातार उन्हें परेशान कर रहे हैं और फैमिली को ट्रोल कर रहे हैं। वहीं यूजर्स का कहना है कि अरमान और उनकी बीवियां समाज को एक गलत मैसेज दे रही हैं कि एक बीवी के होते दूसरी औरत से शादी करना और दो बीवियों को एक साथ रखना आने वाली यूथ को एक गलत मैसेज है। इसका रिश्तों पर एक बुरा प्रभाव पड़ेगा, जबकि हमारा समाज और संस्कार इस बातों को प्रोत्साहित नहीं करता। जबकि कुछ लोग उन्हें सपोर्ट भी कर रहे हैं कि अगर वो तीनों खुश हैं तो दूसरों को इससे समस्या नहीं होनी चाहिए। वैसे इस बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप Naari के पेज को यूट्यूब पर सब्सक्राइब,
फेसबुक पर लाइक।
और इंस्टा पर फॉलो करना ना भूलें।